आज इस वीडियो में मैं आपको premiere Pro के बारे में एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसको यूज़ करने के बाद आपका जो वर्क फ्लो है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी एंड काफ़ी ज़्यादा क्विक हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है मेरा प्रोजेक्ट। इस प्रोजेक्ट में मैंने एक वीडियो को एडिट किया है। ये एक डिवाइस है, इसको ऑडियो इंटरफेस कहते हैं। सो इसकी अनबॉक्सिंग थी एंड ये वीडियो मैंने पूरी क्रिएट कर ली थी। आप प्रोजेक्ट देख सकते हो पूरा कंप्लीट है, मार्कर्स भी सारे हैं यहाँ पे। लेकिन जैसे ही वीडियो कंप्लीट हुई, रेंडर हुई, उसके बाद मुझे रियलाइज़ हुआ यहाँ पे एक टॉप एंगल को मैंने दिखाया था जहाँ पे थोड़ा सा ऑटो फोकस जो है वो हंट कर रहा था। सो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस चीज़ को फिर से शूट कर लूँ, ये जो क्लिप है जो टॉप व्यू वाला एंगल था उसको फिर से शूट कर लूँ एंड यहाँ पे मैं इसको रिप्लेस कर दूँ। सो यहाँ पे सबसे पहले जो था वो ये था कुछ इस टाइप का एंड आप देख सकते हो थोड़ा सा ऑटो फोकस यहाँ पे हंट हो रहा है। तो मैंने इसको फिर से शूट करा है यहाँ पे, मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैंने फिर से शूट करा है एंड यहाँ पे मैंने मैनुअल फोकस का यूज़ किया था। नाउ यहाँ पे क्या है, जो पहले मेरी क्लिप थी वो थी इतने सेक्शन में, आप टॉप व्यू देख सकते हो, यहाँ पे थी मेरी क्लिप यहाँ से लेके यहाँ तक। लेकिन अब जब मैंने इसको फिर से शूट करा है सो आप देख सकते हो यहाँ पे जो टाइमिंग्स है वो थोड़ी सी उसमें डिफरेंस है। नाउ यहाँ पे ये जो गैप है इसको अगर मैं फिल करता हूँ Ripple Delete के साथ तो आप देख सकते हो Ripple Delete तो हो गया है, लेकिन ऊपर जो मार्कर्स हैं वो अपनी जगह पे ही हैं। अगर मैं यहाँ से मैनुअली करता हूँ तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। सो मैं करूँगा कंट्रोल प्लस जेड, जैसा पहले था वैसे ही कर देंगे। आप देख सकते हो this is the top view, this is the front view, rear view. मुझे एक एक करके सारे जो मार्कर्स हैं उनको शिफ्ट करना होगा। नाउ इसका एक बहुत ही ईजी तरीका है, हम Ripple Delete ही करेंगे, लेकिन हमें प्रेस करना है अपने कीबोर्ड पे शिफ्ट की को, देन उसके बाद राइट क्लिक और Ripple Delete. जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे सारे मार्कर्स जो हैं वो शिफ्ट हो चुके हैं न्यू पोजीशन पे। आई होप ये ट्रिक आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। ज़रूर से यूज़ करना अपने प्रोजेक्ट्स में एंड इसी तरीके के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को लाइक करें।